लोगों से उधार मांग मांग के मांग मांग के मांग भरने की नौबत आ गई है उपर से लेके नीचरत एसेंबल हो में चलते दिरते कोई हाड़ वेर गिर गया तो सरी पूजा, मा बचपन में गुजर गई थी और बाप अभी आपके पीछे से गुजर है पाइनेली दोस्तों आइसमान खुराना लोट कर आ चुके है एक और धमाके दार फिल्म लेकर जिसका नाम है ड्रेम गल टू जियां दोस्तों ड्रेम गल टू जिसके बारे में हमने जितना सोचा था उससे कही ज़्यादा बहतर और कही ज़्यादा एंटेटेनिंग फिल्म ये बन चुकी है क्योंकि दोस्तों Dream Girl 1 जब आई थी तो उस फिल्म में इतनी कोमेडी थे कि हम सब हस हस कर लोट पोर्ट हो चुके थे तो Dream Girl 2 से भी सब की उमीदे काफी ज़्यादा बढ़ चुकी थी लेकिन यहाँ पर फिल्म के डायरेक्टर रास सांडलिया ने जितनी भी लोगों की उमीदे थी उन पर पूरी तरह से खरे उतरे हैं क्योंकि Dream Girl 2 में इस बार दुगनी कोमेडी, दुगना ड्रामा और दुगना एंटेटेन्मेंट है जिया दोस्तों आपको बता दे कि इस फिल्म की सुरुआत से लेकर फिल्म जब तक खत्म होगी तब तक आप पेट पकड़ कर खूब हसने वाले हो यहाँ पर आयुश्मान खुराना, Dream Girl 2 यानि कि पूजा के केरेक्टर में फिर से आपका दिल जितने में कामियाब होते हैं और इस बार तो आयुश्मान खुराना आपको पूरी तरह से चोकाने वाले हैं क्योंकि इस बार वो सिर्प पूजा बने नहीं है आवाज से मतलब कि इस बार तो उनका गेट अप भी आपका दिल चुरा लेगा लेकिन दोस्तों इस फिल्म में आयुश्मान खुराना का काम तो जबर जस्त है इसके अलावा फिल्म की जान है इसकी सपोर्टिंग काश्ट जिया दोस्तों आपको बता दी कि इस फिल्म की सपोर्टिंग काश्ट में हमें सभी लेजेंडरी कोमेडियन्स देखने को मिल रहे हैं जैसे कि विजे राज, अनुकपूर, सीमा पावा, राजपाल यादो, साथ ही साथ, परेस, रावल, और यकिन मानिया दोस्तों ये सभी केरेक्टर इतने ज़्यादा एपिक और इतने ज़्यादा इंटेटेनिंग है कि इनको स्क्रीन पर देखकर आप पेड़ पकड़ पकड़ कर खूब हसने वाले हो यहाँ पर दोस्तों फिल्म के स्टोरी पहले पाव से भी बहतर है, लेकिन दोस्तों उससे भी अच्छी बात क्या है कि ड्रेम गर्ल्टू में जितने भी कोमेडी सीन से वो आपने आप comedy निकालते हैं, मतलब कि यहाँ पर किसी तरह की force comedy देखने को नहीं मिलती, जितने भी comedy scenes बनते हो, वो situation के हिसाब से, काफी बढ़िया तरीके से create किये गए, और ये comedy scene देखकर, आप जब पूरे cinema घर में इस film को देखते हो, तो आप खुब आसने वाले हो, यहाँ पर दोस्तों film के जो dialogue से, वो काफी बढ़िया और जो one line punch से, वो तो इतने hilarious है, कि हर एक punch पर आप city और तालिया बजाने वाले हो, फिल्म का music भी ठीक ठाक है, और कुछ एक गाने तो आपको दिन भर गुन गुनाने पर मजबूर कर देंगे, लेकन दोस्तों इस film की सिर्फ और सिर्फ जो सबसे बड़ी जान है, वो है इसकी comedy, मतलब कि दोस्तों मैं बार बार कह रहा हूँ, लेकिन फिर से repeat करूँगा कि इस film में, इस बार इतनी comedy भर दिये कि आप पिछली बोलिवोड की जितनी भी comedy फिल्म है ना, उन सब को भूल जाओगी, तो दोस्तों Dream Girl 2 सही माइने में एक perfect family entertaining film है, जिस film को आप पूरे परिवार के साथ जब cinema घर में देखोगे, तो आपके ticket के जो पैसे है, वो तो सुरू के आदे घंटे में वसूल हो जाएंगे, बाकी फिल्म आप जितनी देखोगे ना, वो समझो बोनस ही, तो कुल मिलाकर यही फिर से कहूँगा कि फिल्म out and out, full on entertaining film है, जिस film को बिल्कुल भी miss मत करना, क्योंकि इस तरह की comedy film में, आज कल बोल्योड में काफी कम बनती है, तो दोस्तो फाइनली बोल्योड के अच्छे दिन लोट कर आ चुके है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि पिछले कुछ समय से, जितनी भी फिल्में आई, इस सभी फिल्में ब्लोकबश्टर रही, और यहाँ पर ड्रीम गर्ड टू भी बोक्स ओफिस पर एक बड़ी ब्लोकबश्टर बनने को तयार है, बताना चाओंगो दोस्तो फिल्म को आज रिली जोते ही, पबलिक की तरफ से भी अच्छा खासा रिस्पॉन्स मिला, और यह फिल्म मेकसिमम सिनमा घरों में पूरी तरह से हाउसपुल चल रहे हैं और फिल्म बोक्स ओफिस पर पहले ही दिन 15 करोड से जादा की कमई करने वाली है, तो फिल्म को तो ब्लोक्बस्टर रिस्पॉन्स मिल चुका है, आप भी जाईए और फिल्म देखिए, फिल्म आपको बहुत पसंद आने वाली है, मैं इस फिल्म को दूँगा 4 ओटो 5 श्टार और आपको रिकमेंड करूँगा कि आप जाओ इस फिल्म को देखो, अपने दोस्तों के साथ देखो, अपनी गल्फ्रेंड के साथ देखो, अपने परिवार के साथ देखो, लेकिन इस फिल्म को सिर्प और सिर्प बड़े बहुत मज़ा आएगा